प्रश्न छः, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह एक पूर्ण संख्या बन जाए। इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात करें। प्रश्न छः का पहला 130। तो कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह एक पूर्ण संख्या बन जाए, यानी 130 में सबसे छोटा संख्या क्या जोड़ा जाए कि योगफल जो आए वह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। ठीक है, तो क्या करेंगे, 130 का हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे भाग विधि से। तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेते हैं, तो 30 हो गया। फिर अब एक बचा यहाँ पे, तो सबसे पहले एक को लगाएंगे, तो एक गुना एक क्या होता है, एक, यहाँ पे एक लिखेंगे, इसको जोड़ देंगे, एक एक दो, यहाँ पे घटाएंगे, एक में से एक गया शून्य। अब तीस को उतारेंगे ऊपर से, तो यहाँ पे जो अंक रखना है उसी से गुना करना है। तो देखिए अगर दो रखेंगे तो बाईस दूना चौवालीस ज़्यादा हो जाता है, इसलिए एक रखेंगे। तो इक्कीस गुना एक कितना होगा, इक्कीस, इक्कीस गुना एक इक्कीस, यहाँ पे जोड़ेंगे इक्कीस एक बाईस, यहाँ पे घटाएंगे, तीस में से इक्कीस गया तो नौ, और यहाँ पे एक लिख देंगे क्योंकि एक से लगाए हैं। अब नहीं लगेगा क्योंकि नौ आ गया यहाँ पे शेषफल में, शेष में। और अगर यहाँ पे कोई अंक रखेंगे भी तो ज़्यादा हो जाएगा, जैसे एक रखेंगे तो दो सौ इक्कीस गुना एक दो सौ इक्कीस हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा नौ से, इसलिए अब नहीं लगेगा। तो देखिए ग्यारह आ गया, तो ग्यारह का वर्ग क्या होता है, एक सौ इक्कीस, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस होता है। तो कह रहा है क्या जोड़ा जाए, तो ग्यारह के बाद तो ग्यारह में एक जोड़ेंगे तो ग्यारह का वर्ग क्या होता है, ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस, ग्यारह का वर्ग होता है एक सौ इक्कीस। ठीक है, तो एक सौ तीस से छोटा है, देखिए ग्यारह यहाँ पे आया तो ग्यारह का वर्ग होता है एक सौ इक्कीस, लेकिन कह रहा है क्या जोड़ा जाए, यानी एक सौ तीस में क्या जोड़ा जाए, तो बारह का वर्ग क्या होता है, देखिए ग्यारह के बाद आता है बारह, तो बारह का वर्ग करेंगे तो आ जाएगा एक सौ चौवालीस।
तो 130 से ज़्यादा है, यहाँ पे संख्या क्या है, 130 है, और यहाँ पे क्या आया, ग्यारह। तो ग्यारह का वर्ग होता है 121, यानी ग्यारह गुना ग्यारह होता है 121, और ग्यारह के बाद होता है बारह, तो बारह का वर्ग 144, यानी 144 में से 130 को घटा देंगे, ठीक है, तभी पता चलेगा कि 130 में क्या जोड़ा जाए। तो कितना आ गया, चौदह। कितना आ गया, चौदह। यानी 130 में अगर चौदह जोड़ देंगे, देखिए 130 में अगर चौदह जोड़ देंगे तो जो संख्या आएगा जोड़ने के बाद वह पूर्ण वर्ग संख्या होगा और उसका वर्गमूल क्या होगा, बारह। तो इसका उत्तर क्या लिखेंगे, तो उत्तर हो जाएगा, तो क्या जोड़ा जाए, चौदह को जोड़ा जाए, ठीक है, चौदह जोड़ा जाए और जोड़ने के बाद उसका वर्गमूल क्या होगा, बारह होगा। तो क्या करना है इसमें, जो संख्या यहाँ पे आया है उस उसका एक बाद वाला लेना है, यानी ग्यारह के बाद क्या होता है, बारह, तो बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, ठीक है। फिर एक सौ चौवालीस में से एक सौ तीस को घटा देना है, एक सौ चौवालीस में से एक सौ तीस को घटा देंगे तो जो घटाने के बाद जो संख्या आएगा वही जोड़ना है, ठीक है। यानी एक सौ तीस में अगर चौदह को जोड़ दें तो क्या बन जाएगा, एक सौ चौवालीस बन जाएगा। और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल होता है बारह, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या होता है, बारह। या आप इसको इस तरह लिख सकते हैं, एक सौ तीस जोड़ चौदह कितना आ गया, देखिए घटाने पे चौदह आया, एक सौ चौवालीस में से एक सौ तीस घटाने पे चौदह आया, तो एक सौ तीस में अगर चौदह जोड़ दें तो कितना आ जाएगा, एक सौ चौवालीस, ठीक है। और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या होता है, बारह, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता है। तो इसका उत्तर में हम लिख लेंगे, क्या जोड़ना है, चौदह को जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बारह, यानी चौदह कौमा बारह इसका उत्तर होगा। तो एक सौ तीस में चौदह को जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या होगा वो पूर्ण वर्ग होगा, किसका वर्ग, किसका वर्ग होगा, बारह का, यानी उस संख्या का वर्गमूल होगा बारह। तो चौदह कौमा बारह, चौदह जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बारह। तो क्या करेंगे, पहले हम भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे ग्यारह आ जाएगा, तो ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस होता है, तो इससे छोटा है, हमें इससे ज़्यादा चाहिए, तो फिर बारह का वर्ग लेंगे, ठीक है। तो बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, फिर एक सौ चौवालीस में से एक सौ तीस को घटा देंगे तो आ जाएगा चौदह, यानी चौदह को जोड़ना है, एक सौ तीस में क्या जोड़ना है, चौदह।
फिर 130 में अगर 14 जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, 144, और 144 का वर्गमूल होता है 12, यानी चौदह कौमा बारह इसका उत्तर होगा। दूसरा, दूसरा है 8400, तो इसका हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे भाग विधि से। तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेते हैं। तो इधर दो शून्य हो गया, इधर हो गया चौरासी, तो चौरासी को लगाएंगे तो नौ नौ इक्यासी, देखिए नौ गुना नौ क्या होता है इक्यासी, तो नौ से लगेगा, यहाँ पे नौ लिख लेंगे, घटाएंगे तो तीन आ जाएगा, यहाँ पे जोड़ देंगे, फिर दो शून्य उतारेंगे ऊपर से, तो फिर एक बार में लगेगा, तो एक सौ इक्यासी गुना एक होगा एक सौ इक्यासी, यानी यहाँ पे जो अंक रखना है उसी से गुना करना है। अब इसको घटाएंगे, इसको जोड़ेंगे, यहाँ पे एक लिख देंगे, तो दस में से एक गया नौ, नौ में से आठ गया एक, दो में से एक गया एक, इसको जोड़ेंगे तो आ जाएगा एक सौ बेरासी। अब यहाँ पे देखिए इक्यानवे का वर्ग करेंगे तो इससे कम आएगा, यानी इक्यानवे का अगर वर्ग करते हैं, यानी इक्यानवे गुना इक्यानवे, तो कितना आता है आठ हज़ार दो सौ इक्यासी, आठ हज़ार दो सौ इक्यासी। यहाँ पे क्या है आठ हज़ार चार सौ है, ठीक है, तो इससे कम आया, इससे ज़्यादा लाना है, यानी क्या जोड़ना है, तो इससे ज़्यादा चाहिए हमें। तो फिर इक्यानवे के बाद क्या होता है बानवे, तो बानवे का वर्ग करेंगे तो आ जाएगा आठ हज़ार चार सौ चौंसठ। देखिए यहाँ पे क्या है आठ हज़ार चार सौ है, तो इसमें पूछ रहा है कि न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए, तो इक्यानवे का हम वर्ग किए तो आ गया आठ हज़ार दो सौ इक्यासी, जो कि आठ हज़ार चार सौ से छोटा है, हमें तो इससे ज़्यादा चाहिए, इसमें जोड़ना है, तो बानवे का वर्ग लेंगे। बानवे का वर्ग क्या आ गया आठ हज़ार चार सौ चौंसठ, तो आठ हज़ार चार सौ चौंसठ जो है देखिए आठ हज़ार चार सौ से बड़ा है, यानी अब क्या करेंगे आठ हज़ार चार सौ चौंसठ में से आठ हज़ार चार सौ को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा चौंसठ आएगा, ठीक है, यानी चौंसठ को जोड़ना है, क्या करना है चौंसठ को जोड़ना है, तो आठ हज़ार चार सौ में किसको जोड़ेंगे चौंसठ को, तो क्या आ जाएगा आठ हज़ार चार सौ चौंसठ, और आठ हज़ार चार सौ चौंसठ किसका वर्ग है बानवे का वर्ग है, यानी तो आठ हज़ार चार सौ चौंसठ का वर्गमूल क्या हो जाएगा बानवे। तो इसका उत्तर में हम क्या लिख देंगे उत्तर में हम लिख देंगे कि चौंसठ जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बानवे। देखिए फिर से इसको समझ लेते हैं। इसका वर्गमूल निकालें, क्या आ गया इक्यानवे। वर्गमूल नहीं आया इसका क्योंकि शेषफल बच गया है, तो वर्गमूल तो ये नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि शेषफल यहाँ पे शेष बच गया है। तो इक्यानवे का जो वर्ग होगा इससे छोटा होगा। इक्यानवे का वर्ग कितना होगा आठ हज़ार दो सौ इक्यासी, और बानवे का वर्ग होगा आठ हज़ार चार सौ चौंसठ। तो जोड़ने के लिए क्या रहा है, तो आठ हज़ार चार सौ चौंसठ आठ हज़ार चार सौ से ज़्यादा है, तो इससे हम आठ हज़ार चार सौ घटा देंगे, क्या आ गया चौंसठ, यानी आठ हज़ार चार सौ में किसको जोड़ना है चौंसठ को, तब जो संख्या आएगा वो पूर्ण वर्ग होगा। किसका वर्ग होगा बानवे का वर्ग होगा, यानी आठ हज़ार चार सौ चौंसठ का वर्गमूल होगा बानवे। तो आठ हज़ार चार सौ में जो न्यूनतम संख्या जोड़ना है वो चौंसठ होगा, और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बानवे। तो इसका उत्तर होगा चौंसठ कौमा बानवे, यानी चौंसठ जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बानवे। तो इस यहाँ पे जो संख्या आएगा उससे एक ज़्यादा लेना है और फिर उसका वर्ग से इसको घटा देना है, ठीक है। तो इक्यानवे के बाद क्या होता है बानवे, बानवे का वर्ग से इसको घटा देना है, तो जो संख्या आएगा उसी को जोड़ना है और बानवे होगा उसका वर्गमूल।